नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ नेहा और बाल वृंद कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा विषय है बालिकाओं के समग्र स्वास्थ्य। उसके बारे में हम संपूर्ण रूप से जानकारी प्राप्त करेंगे कि बालिकाओं को क्या खान पान उनका होना चाहिए, कैसा स्वास्थ्य होना चाहिए, शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य उनका कितना बेहतर हम और कर सकते हैं। इन सभी बातों पर विशेष रूप से और विस्तार रूप से हम चर्चा करेंगे हमारे आज के खास मेहमान से, जो कि अपने कीमती समय से थोड़ा सा समय चुराकर आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वरिष्ठ स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं डॉक्टर आशा जैन। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
मैम, जैसे कि आज का हमारा टॉपिक भी है बालिकाओं का समग्र स्वास्थ्य, सबसे पहले आपसे यही जानना चाहूँगी कि समग्र स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं?
देखिए, स्वास्थ्य समग्र ही होता है। बच्चों को समझाने के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ये कहता है कि स्वास्थ्य का मतलब शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक सब तरह का स्वास्थ्य जब एकत्रित एक व्यक्ति में होता है तब हम उसे स्वास्थ्य कहते हैं। तो इस स्वास्थ्य की डेफिनेशन का मतलब ही यह है कि यह एक समग्र स्वास्थ्य है। आप केवल शरीर से स्वस्थ हैं ऐसा नहीं, आपका मन भी स्वस्थ हो, आप अपने पर्यावरण से, अपने परिवार से, अपने समाज से एकजुट रह सकें और साथ में आप अपने आप से भी प्रसन्न रहें।
जी।
आपका मन अंदर से दुखी हो, आपको हम क्यों जी रहे हैं? आजकल हम स्टूडेंट्स में देखते हैं कि सुसाइड रेट बढ़ रहा है।
जी, जी।
ये क्यों हो रहा है? क्योंकि वो अपने लाइफ के गोल से अलाइन नहीं हो पा रहे हैं।
जी।
तो इन छोटे बच्चों को, सभी को हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब हम स्वस्थ रहने की बात करते हैं तो यही शरीर हमें आखिरी तक रखना है। तो यदि ये शरीर, आप नई गाड़ी खरीदते हो, आपको एक नई साइकिल मिली है, तो आपको पता है ना इस साइकिल को आपको पाँच साल चलाना है, तो आप रेगुलरली उसमें हवा डलवाते हैं, उसके अंदर ऑयलिंग करते हैं, उसको साफ रखते हैं।
जी। मेंटेनेंस पूरा। जी।
तो जब एक साइकिल जो आप पाँच साल बाद उसे छोड़ देने वाले हो, उसकी आप इतनी मेंटेनेंस करते हो, तो ये शरीर, यही आपको भगवान ने यदि सौ साल उम्र दी है तो यही शरीर सौ साल तक चलना है।
हम्म, हम्म। जी।
तो आपको उस सौ साल के हिसाब से मेंटेनेंस करनी होगी।
जी, जी। ये अ, जैसा आपने कहा, अ, काफ़ी गहरी बात है कि आप छोटी सी चीज़ भी खरीद के लेके आते हैं तो आप सोचते हैं कि हाँ, हम इसको बेहतर तरीके से रखें, फिर तो हमारा शरीर एक लंबे समय तक हमको चलाना है, स्वस्थ तरीके से बेहतर चलाना है। इसकी एक तैयारी की बात आपने करी, इस तैयारी को मैं जानना चाहूँगी अ, कि जैसे जब बच्चियाँ बड़ी हो रही हैं, पाँच साल छः साल और ऑनवर्ड्स कई चेंजेस होते हैं, जो तैयारियाँ शुरू होती हैं वो किस तरीके से खुद को करनी चाहिए, या अगर आप कहना चाहें कि पेरेंट्स को अगर करनी चाहिए तो आप किस तरीके से समझाना चाहेंगे?
देखिए, हमारे देश में आज मैटरनल मोर्टेलिटी, मैटरनल मोर्टेलिटी मतलब प्रसव के दौरान होने वाली मृत्यु दर कम हो गई है, मगर 97 पर लाख, मतलब एक लाख यदि जन्म होते हैं तो उसमें से 97 महिलाओं का मृत्यु होती है।
जी, जी। जी। हम्म, हम्म। मृत्यु हो जाती है।
मगर विकसित देशों में ये दर 30 के आसपास है और हमारे प्रदेश में आज भी ये 200 से ऊपर है।
हम्म। जी, जी।
क्यों?
हम्म।
ये इसलिए क्योंकि जब कोई स्त्री गर्भवती होती है तो उसका स्वस्थ रहना जरूरी है। स्वस्थ रहना मतलब उसमें खून की कमी नहीं होनी चाहिए, उसमें किसी विटामिन की कमी नहीं होनी चाहिए, उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
यदि वो सिकलिंग वाली पेशेंट है तो उसका पता हो, हमारे प्रदेश में बहुत ज़्यादा सिकलिंग है, तो सिकलिंग का, थैलेसीमिया का उसको पहले से पता हो और वो गर्भावस्था में जाने के पहले उसको करेक्ट कर सके।
जी। बहुत ज़्यादा सिकलिंग पेशेंट्स हैं। हम्म, हम्म।
अब आप सोच रहे हैं कि आप 6-7 साल के बच्चों को गर्भावस्था क्यों बता रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
देखिए, एक महिला का शरीर प्रकृति ने इसलिए बनाया है कि उससे एक स्वस्थ संतान का जन्म हो सके, तो वो एक युवावस्था में होने वाला परिवर्तन है। मगर जिस तरह एक सड़ा हुआ बीज गड़ा देने से उससे स्वस्थ पौधा नहीं होता, एक छोटा सा पौधा है, यदि आप उसकी केयर नहीं करते हैं तो वो बहुत पुष्पित पल्लवित नहीं होता।
जी।
उसी तरह एक छोटे बच्चे को अपना खान पान नियमित रखना है, स्वस्थ रखना है। देखिए, आज दो बातें होती हैं कि एक चीज तो हम रुचि से खाते हैं और एक चीज हम इसलिए खाते हैं कि वो हमारे लिए लाभदायक है।
जी।
छोटे बच्चे से ये कहना कि तुम केवल लाभ के हिसाब से भोजन करो थोड़ा मुश्किल है, मगर फिर भी आप सोचिए आज चाइना गेम्स में हमसे कितना आगे है।
पॉसिबल हो जाए। हाँ। हम्म।
उनकी 12 साल की लड़की जिम्नास्टिक्स करती है। क्यों? क्योंकि 3 साल से वो ट्रेनिंग शुरू करते हैं और शुरू करते हैं तो उनका एम है।
उनका एम ही होता है कि हमको ओलंपिक लाना है। जी।
सो बेसिक थिंग is कि हमको इसी उम्र में समझना होगा कि हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है।
जी।
जब इस उद्देश्य का निर्धारण होगा, आज मैं बच्चों से कहूंगी, जो भी आप स्कूल गोइंग बच्चे हैं, तो आपके दो तरह के लक्ष्य होते हैं, एक लॉन्ग टर्म, एक शॉर्ट टर्म और एक इंटरमीडिएट टर्म।
हम्म, हम्म। शॉर्ट टर्म।
मतलब शॉर्ट टर्म तो यह है कि भाई इस क्लास में हमको इतने नंबर लाने हैं, हमको इस इस सब्जेक्ट में टॉप करना है, या इस इसमें हमको पास होना है जो हम अभी तक नहीं हो पा रहे हैं, व्हाटएवर। तो एक ही आपका शॉर्ट टर्म गोल है, एक लॉन्ग टर्म गोल है, मेरे को बड़े होके आईएएस बनना है, अब उस आईएएस बनने के बीच में और ये क्लास पास करने के बीच में बहुत सारे इंटरमीडिएट गोल होते हैं।
हम्म।
तो हर बच्चे से मैं कहूँगी कि आप हर दिन केवल पाँच मिनट शांति से बैठ के ये सोचें कि आज आपको क्या करना है, इस हफ़्ते क्या करना है, इस महीने क्या करना है, इस साल क्या करना है। बस इससे ज़्यादा आप ना सोचें। जब गर्मी की छुट्टियाँ हों तब आप थोड़ा इंटरमीडिएट और लॉन्ग टर्म गोल के बारे में सोचें, मगर उससे पहले हर दिन केवल पाँच मिनट आप ये सोचें कि मुझे आज क्या करना है, इस हफ़्ते क्या करना है। और जब रात में सोने के लिए बिस्तर पे लेटें उससे पहले पाँच मिनट सोचिए कि आज सुबह मैंने सोचा था कि मुझे आज दिन में ये करना है, मैंने कितना किया, कितना किया, जो मैंने हफ़्ते का अपना गोल निर्धारित किया था उसके प्रति मैंने कितने कदम बढ़ाए, या मैं उससे उल्टा गई।
हम्म, हम्म।
ये यदि आप गोल निर्धारण कर लेंगे, आप सोचिए आपके जीवन की 90% समस्याएँ खत्म हो जाएँगी। क्योंकि आपका गोल किस बात पर बेस्ड है कि आप तब तक जिंदा रहेंगे, आप स्वस्थ रहेंगे, उसके लिए जो करना होगा आप कर पाएँगे, आप अभी से तैयारी।
आपकी उसकी अभी तैयारी अभी से शुरू कर देंगे। जी।
तो बस उसी तरह जीवन जीने के लिए शरीर, मन, बुद्धि सब स्वस्थ होना है।
हम्म, हम्म।
और सब स्वस्थ होने के लिए आप खुद सोचिए, आप पढ़ने का टाइम है, स्कूल जाना है, होमवर्क नहीं हुआ है और मन कर रहा है कि ये सीरियल देख लें, ये गेम खेल लें।
मोबाइल उठा लें, लैपटॉप देख लें।
आप सोच के देखिए, आप यदि प्रतिदिन सुबह शाम बैठ के पांच मिनट केवल सोचेंगे कि मैं, मुझे करना क्या है और मैंने किया क्या है, आप पाएँगे धीरे-धीरे उनका अंतर कम होता जाएगा। अंतर रहेगा मगर अंतर धीरे-धीरे कम होगा। आप जो सोचेंगे वो कर पाएँगे, और जब आप जो सोच रहे हैं वो कर पाएँगे तो आपके अंदर आत्मविश्वास पैदा होगा कि मैं जो चाहूँ मैं कर सकती हूँ। और आत्मविश्वास आपकी बहुत बड़ी शक्ति है। मगर ये आप ध्यान रखिए कि जैसे आप कोई गेम देखते हैं, कोई कुश्ती देखते हैं, कोई गेम देखते हैं, कोई भी जो खिलाड़ी टॉप पे पहुँचा है, क्या वो एक दिन में पहुँच गया?
जी।
उसमें बहुत सारी तपस्या लगी। तो ये जो तपस्या है, जो खुद को नियंत्रित करना है, अपनी रुचि को नियंत्रित करना है, जो करना है उसकी तरफ कदम दृढ़ता से बढ़ाना है। हो सकता है 24 घंटे में पहले दिन हम 10 मिनट वो कदम उठा पाएँ।
क्योंकि ये अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है मैम, बच्चों को पाँच मिनट भी अगर अगर आप बोलेंगे कि वो बैठेंगे।
आप मत बोलिए, देखिए बच्चों से मैं बात कर रही हूँ कि यदि तुम अपने जीवन में जो भी तुमने तय किया है वो हासिल करना चाहते हो तो उसका रास्ता ये है।
हम्म।
यदि नहीं हासिल करना चाहते हो तो जीवन जीने के लिए हर कोई स्वतंत्र है, मगर यदि आप अपने जीवन में जो आपने तय किया है वो हासिल करना चाहते हैं तो उसका रास्ता क्रमशः अपने आप को जीत के आत्मविश्वास पैदा करने में है।
जी, जी।
और उस आत्मविश्वास से आप एवरेस्ट पे चढ़ लेंगे, आप उस आत्मविश्वास से अंतरिक्ष में चले जाएँगे।
मैम, जैसा आपने कहा कि आत्मविश्वास होना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए आपको 5 मिनट से शुरुआत तो करनी ही पड़ेगी दिन में। बालिकाओं की तरफ मैं आती हूँ, जैसे कि जब उनकी बढ़ती उम्र होती है, धीरे-धीरे उनमें ग्रोइंग एज होते हैं, कई बॉडी चेंजेस भी होते हैं, उसको एक्सेप्ट करना उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है और फिर कहीं-कहीं पे ये होता है कि उनमें कॉन्फिडेंस भी होता है, वो कम होता जाता है। इसको आप कैसे आप समझाना चाहेंगे बच्चों को?
देखिए, मैं जो मैंने पहली बात लक्ष्य निर्धारण की कही, वही मैं दूसरी बात कहूँगी, आपके आदर्श कौन है। यदि आपने एक्टर एक्ट्रेसेस को अपना आदर्श बना के रखा है तो केवल शरीर को पतला रखना, स्किन की केयर करना आपका टारगेट हो जाएगा। आप समझ के देखिए कि शरीर शक्ति से चलता है, शक्ति भोजन से आती है, तो आपको स्वस्थ भोजन करना है। आज बहुत सारी बच्चियाँ पतले रहने के चक्कर में दूध नहीं पिएँगी, दूध दही इन सबसे परहेज करेंगी, मगर वही चिप्स और पिज्जा खाते वक्त भूल जाती हैं।
जी, जंक फूड्स प्रॉपर रहता है।
उस समय वो भूल जाते हैं कि हमको पतले रहना है, फिर वो एक बार खा लेंगी, फिर दो दिन बिल्कुल कुछ नहीं खाएँगी।
हम्म। हम्म।
ये सारी चीजें आपके शरीर को लॉन्ग रन में नुकसान पहुंचाती हैं।
हम्म।
तो आपको नियमित भोजन करना है। यदि आपको कुछ जंक फूड पसंद है तो नियमित तरीके से अपने भोजन में उसको स्थान दीजिए।
जी।
मैं आपको कोई भी चीज बंद करने नहीं कह रही। यदि आपको चॉकलेट्स पसंद है, यदि आपको पिज्जा, बर्गर, नूडल्स पसंद है, बिल्कुल उसको अपने भोजन में स्थान दीजिए, मगर केवल वही भोजन ना हो, वो भोजन का एक हिस्सा हो।
जी।
यदि आप इस तरह से नियमित तरीके से अपना जीवन जिएँगे तो आपका शरीर स्वस्थ होगा। हम सब माँ के पेट में एक सिंगल सेल से बड़े होके यहाँ तक पहुँचे हैं।
जी, जी।
ये शरीर भोजन से ही बना है। जैसा आप भोजन करेंगे वैसा आपका शरीर बनेगा, जैसा शरीर होगा वैसा मन होगा, और जैसा मन होगा वैसा शरीर होगा।
जी। मैम जी, और आगे चल के वैसा समाज भी हम निर्मित करते हैं। मैम, जैसे आप फूड हैबिट्स के बारे में बता रहे हैं, इससे रिलेटेड और भी हाइजीन से संबंधित संबंधित कई बातें हम आपसे आगे जारी रखेंगे, लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से विराम का, जल्द लौटते हैं।
ब्रेक से लौटकर एक बार फिर से आपका स्वागत है। चर्चा हमारी लगातार जारी है। स्त्री रोग विशेषज्ञ हमारे साथ डॉक्टर आशा जैन। मैम बहुत ही इंटरेस्टिंग चर्चा आपसे हमारी लगातार चल भी रही है। जैसा कि आप खान पीन खाने पीने के बारे में हम बात कर रहे थे, आपने कहा कि जैसे कि जैसा हम खाते हैं वैसे ही हमारा शरीर होगा और जैसा स्वस्थ शरीर होगा वैसा मन बनेगा। इसके साथ साथ जैसे जो फिज़िकल चेंजेस की हम बात कर रहे थे, जैसे आगे चल के जो है आपकी एज बढ़ती है, पीरियड्स आते हैं, कई चीज़ें, इनमें कैसे चेंजेस बॉडी में होते हैं और कैसे एक्सेप्ट करें और इनमें हाइजीन को लेकर आप क्या बात कहना चाहेंगे?
देखिए, जो चेंजेस हैं वो अवश्यंभावी हैं, यदि वो नहीं होते हैं तो वो समस्या है।
जी।
तो बच्चों को यहाँ पर मैं पेरेंट्स का रोल कहूँगी कि बच्चों को जानकारी देनी चाहिए कि आपके शरीर में जैसे एक छोटी सी बड है, वो जब फ्लावर बनती है तो उसकी एक एक पेटल में ग्रोथ होती है, उसी तरह जब एक बच्ची बड़ी होती है तो उसमें ब्रेस्ट डेवलपमेंट होता है, स्तनों का विकास होता है, छोटा-छोटा होके थोड़े दिन पेनफुल रह के फिर वो बड़े होते हैं, साइड्स में बाल आते हैं, प्यूबिक एरिया में बाल आते हैं, प्राइवेट पार्ट्स डेवलप होते हैं, यूट्रस का साइज बड़ा होता है। इन हार्मोनल चेंजेस की वजह से कभी-कभी चेहरे पे पिंपल्स आते हैं, बालों में थोड़ा फर्क आता है। यदि आपके सारे हार्मोन्स नॉर्मल हैं तो बाल अच्छे लंबे और सिल्की आपकी तरह हो जाते हैं।
जी। जी।
So what you have to understand कि पेरेंट्स को अवेयर करना होगा, हाइजीन के बारे में उनको समझाना होगा कि पीरियड्स, हमारे देश में एक और बात है, छुआछूत की बात चलती है। पीरियड्स कोई छुआछूत की बात नहीं है, ये मैं एक डॉक्टर के नज़रिए से कह रही हूँ, मगर पीरियड्स के दौरान आपको एकदम क्लीन हाइजीनिक पैड्स यूज़ करने चाहिए। आज वॉशेबल कॉटन पैड्स अवेलेबल हैं, जितने मार्केट के रेडी पैड्स आते हैं उन पैड्स में डायोस्मिन होता है, उससे कई बार फ्यूचर कैंसर का खतरा भी होता है केमिकल्स की वजह से। आज स्टराइल कॉटन पैड्स अवेलेबल हैं जिनको आप वॉश करके रीयूज भी कर सकते हैं। एक पैड करीब पाँच साल तक चल सकता है। तो आपको कॉटन पैड्स पे जाना है, मगर आपको कोई भी पैड छः घंटे से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। चाहे आप मार्केट का रेडी पैड लें, चाहे आप कॉटन पैड्स यूज़ करें, चाहे कपड़े के क्लॉथ पैड्स यूज़ करें, जो भी आप यूज़ करते हैं, चाहे ब्लीडिंग हो या ना हो, छः से आठ घंटे में पैड को ज़रूर चेंज करना है, क्योंकि चेंज नहीं करने से नमी और गर्मी की वजह से उसमें फंगस और बैक्टीरिया ग्रो होके इन्फेक्शन का खतरा होता है।
जी। जी।
उस इन्फेक्शन से यदि आपको बचना है तो आपको पैड्स को छः से आठ घंटे में चेंज करना है।
जी।
और पेरेंट्स को इंश्योर करना होगा कि पैड्स को सही तरीके से कैसे यूज़ करना है, वो बच्चियों को सिखाएँ और बच्चियों के अंदर डर ना पैदा हो। ये आप सोचते हैं कि पीरियड्स आएँगे तो दर्द होगा, पीरियड्स आएँगे तो खून कम हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी।
एक सामान्य मासिक धर्म तीन से सात दिन के बीच का होता है, उसका जो इंटरवल होता है वो 21 से 35 दिन के बीच का होता है और वो अपने आप बंद हो जाता है। ये चीज माता-पिता को भी पता होनी चाहिए, बच्चे को भी पता होनी चाहिए कि यदि उसको पाँच दिन से सात दिन से ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो तुरंत डॉक्टर की सलाह ली जाए।
हम्म।
मेरे पास एक चौदह साल की बच्ची आई थी, उसका तीन ग्राम खून था, क्योंकि उसको तीन महीने से लगातार ब्लीडिंग हो रही थी।
जी।
माँ नहीं थी, घर में कोई और फीमेल मेंबर नहीं था, उसने बताया नहीं, उसने किसी को बताया नहीं और तीन ग्राम खून में वो आई, हमें उसको चार बॉटल ब्लड लगाना पड़ा और इलाज करना पड़ा।
ये एक्चुअली मैम ये बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
ये नौबत नहीं आनी चाहिए। पेरेंट्स को इतना फ्री होना चाहिए कि सात दिन से ज्यादा ब्लीडिंग एक्सेप्टेबल नहीं है।
हम्म।
यदि इंटरवल एक साल में आपको आठ से कम पीरियड आ रहे हैं, एक साल में बारह महीने होते हैं, उसमें आठ से कम पीरियड आ रहे हैं तो आपको डॉक्टर को जरूर दिखाना है, क्योंकि यही वो समय होता है जब थायराइड की प्रॉब्लम्स होती हैं, इंसुलिन रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम होती हैं, तो ये सब पता चल जाना ज़्यादा अच्छा है ताकि उनका समय से उपचार हो और आप स्वस्थ रह सकें।
जी, जी। हम्म। इलाज हो सके। जी, जी। ये ज़रूरी नहीं है कि आप ज- अ, हमेशा इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि अगर एक लड़की है, बड़ी होकर स्वस्थ है, माँ बन पाएगी, वो तो इम्पोर्टेंट है, बट आप खुद की अपनी लाइफ, लॉन्ग लाइफ आप कैसे जी पाते हैं, कैसे आप सर्वाइव कर पाते हैं, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है।
एग्जैक्टली।
जैसा आपने कहा कि पेशेंट जो आई बातचीत नहीं कर पाई अपने घर में, ये बहुत ज़्यादा नॉर्मल देखा जाता है मैम कि अगर मदर भी है जिस घर में तो पहले से प्रिपेयर नहीं किया जाता, प्रिपरेशन जो ज़रूरी होती है।
देखिए, आज का युग ऐसा है कि टीवी के कारण बहुत चीज़ें लोगों को पता है, टीवी, इंटरनेट, बहुत चीज़ें पता है, मगर वो सारी जानकारी सही हो ये ज़रूरी नहीं है।
पता होती है। जी। हम्म।
तो माता-पिता को, घर के बड़ों को, चाहे वो बड़ी बहन ही क्यों ना हो या भाभी हो, जो भी हो, उनको एक संवाद स्थापित बच्चे से करना चाहिए।
हम्म।
बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जब आप बड़े होते हैं तो आपके अंदर ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, टेस्टोस्टेरॉन, ये हार्मोन्स हिलोरे मारते हैं और इन हार्मोन्स की वजह से आपको लगता है मेरे जैसा कौन।
हम्म। जी।
आपको केवल अपने मित्रगण उस वक्त अच्छे लगते हैं, आपको माता-पिता कड़वे लगते हैं। मगर यदि आप एक स्वस्थ जीवन जीना चाहते हैं तो अपने माता-पिता से मित्रता बना के रखिए।
माता पिता हमेशा माता पिता रहेंगे, मित्र आज हैं वो कल आपके मित्र नहीं भी हो सकते हैं। तो आपको घर में इतना भरोसा होना चाहिए कि आप अपने पेरेंट्स से, माँ से या पिताजी से या किसी बड़े से हर समस्या, हर प्रश्न पूछ सकें, क्योंकि जो इंटरनेट पे अवेलेबल है उसमें सब कुछ आप छांट सके कि सही क्या है, इतनी जानकारी अभी आपके पास नहीं है। और आप देखिए इंटरनेट का जो पूरा काम चलता है वो इस बात पे चलता है कि कौन कितना क्लिक कर सकता है।
जी।
तो वो उसमें बहुत सारी चीजें जो अच्छी लगे मन को मगर जो सही ना हो, उनके द्वारा वो आपको प्रेरित करते हैं कि आप बार-बार उसको क्लिक करें, बार-बार देखें। तो आप किसी बड़े से डायरेक्ट कंसल्ट करें, और यदि आपका ऐसा भरोसा नहीं होता तो हमारी तरह बहुत सारे विशेषज्ञ अवेलेबल हैं, चाहे वो बच्चों के डॉक्टर हों, पीडियाट्रिशियंस हों, गायनेकोलॉजिस्ट हों, आप उनसे जाके अपनी सारी बातें पूछ सकते हैं। और हमेशा ध्यान रखिए, सही जानकारी व्यक्ति से मिलेगी, इंटरनेट से सही जानकारी होगी भी तो आप छांट नहीं पाएंगे।
जी, ये एक अ, बहुत ही एक बारीक सी महीन लाइन है समझ की कि आपको जानकारियाँ तो बहुत हैं, मतलब अथाह समंदर हम कह सकते हैं कि जानकारियों का भरा पड़ा है, लेकिन सही जानकारी छाँटना और उसको समझ पाना, ये अपने आप में बड़ी बात है। आपने कहा कि आप किस तरीके से आप चीज़ों को ले रहे हैं, आप खान-पान खान-पान की अगर हम बात करेंगे मैम, तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि हाँ, आप ये मत खाइए, ये जंक्स में ये खा सकते हैं या आप सिर्फ फलों पे रहिए, अलग-अलग प्रकार की डाइट्स हैं, उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। डाइट कॉन्शियस ज़ीरो फिगर जैसा आपने कहा कि पतला होना ज़रूरी नहीं है, मन का भी स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। इसको थोड़ा-सा हम डिटेल में जानना चाहेंगे।
देखिए, अभी हमारे आईसीएमआर ने एक इंडियन थाली निकाली है, उसका वो वेबसाइट पे अवेलेबल है, आईसीएमआर की साइट पे।
जी।
उन्होंने अलग-अलग उम्र के लिए थाली निकाली है कि आपकी थाली कैसी दिखनी चाहिए।
हुँ, हुँ।
एक ब्रॉड आउटलाइन उसकी ये है कि जब आप थाली लगाते हैं तो उसमें आधे हिस्से में फल, सब्जी, नट्स होना चाहिए और बचे आधे में दा मतलब अनाज हो, दालें हो और जो आपको जंक खाना हो वो बचे आधे के अंदर आएगा।
हुँ। हुँ।
ओके, तो और अलग-अलग एज के हिसाब से उन्होंने दिया है कि एक बच्चे को कितना क्या लेना चाहिए, कितना लेना है, ये हमको तय करना है।
जी।
कई बार बच्चियां आती हैं कि नहीं मैडम भूख नहीं लगती, इच्छा नहीं होती खाने की।
हुँ।
मैं आपसे कहती हूँ कि क्या आपकी इच्छा होती है बीमार होने की? क्या आपकी इच्छा होती है इंजेक्शन्स लगवाने की? यदि नहीं तो भोजन औषधि है और उस औषधि को आपको पर्याप्त मात्रा में लेना होगा।
जी।
यदि आपको दूध लेना है, यदि आपको सब्जियाँ लेनी है, फल लेने हैं, तो आप उसमें थोड़ा बहुत बैलेंस करिए। जो पसंद है वो थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए, जो नहीं पसंद है उसको कम ले लीजिए, मगर बिल्कुल हम ये नहीं खाएँगे, हम केवल आलू खाते हैं या हम ये बिल्कुल नहीं खाते हैं। इस अप्रोच से आपका शरीर एकांगी होगा, आपका मन एकांगी होगा। और यदि विश्वास करिए, यदि आपके अंदर हीमोग्लोबिन की कमी हुई तो आप जो करना चाहते हैं उसकी शक्ति भी आपके अंदर नहीं होगी।
हम्म।
यदि आपके अंदर विटामिन डी की कमी हुई तो उससे कैल्शियम कम होगा। आपके पूरे शरीर में, चाहे आप 10 साल के हों चाहे 20 साल के हों, उसी तरह दर्द होगा जैसा किसी 80 साल की महिला के शरीर में दर्द होता है।
जी।
क्या आप अपने शरीर में बुढ़ापे का दर्द महसूस करना चाहते हैं? एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो नो प्रॉब्लम, पर यदि आप स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आपको अपनी डाइट में वो सभी चीजें शामिल करनी होंगी जो आईसीएमआर ने अपनी साइट पे दी हैं।
जी, जी।
आपको डेफिनेटली सब कुछ शामिल करिए। मैं आपको ये बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि आप जंक ना खाइए, मगर उसको लिमिट करिए, केवल जंक मत खाइए।
जी, जी। ये एक अ, बहुत समझने वाली बात है क्योंकि अगर पेरेंट्स की अगर हम बात करें, एज अ पेरेंट्स मैं भी अगर जंक नहीं खाना है तो मैं स्ट्रिक्ट हो जाऊँगी कि नहीं, ये मैं बिल्कुल भी नहीं दूँगी, बिस्किट मेरे घर नहीं आना है। लेकिन फिर मुझे लड़ाई भी करनी पड़ती है बच्चों से कि नहीं मुझे एक बार तो खाने दो। तो जैसा आपने समझाया कि हाँ, मन मत मारो, थोड़ा बहुत खाओ, लेकिन एक लिमिटेशन होना बहुत ज़रूरी है। मैम एकदम शुरुआत में मैं जानना चाहूँगी, आपने कहा था कि अ, मन को साधना बहुत ज़रूरी है इस उम्र में, जैसे बच्चे बढ़ रहे हैं, कई हार्मोनल चेंजेस हो रहे हैं और हार्मोनल हीरोए मारते हैं, जैसा आपने कहा, बहुत चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। आपने कहा कि पाँच मिनट बैठना है, इसको हम कैसे धीरे-धीरे अपने आप को इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं या इसको हम कैसे और बेहतर कर सकते हैं, संक्षिप्त में हमको बताइएगा।
देखिए, मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि यदि आपका लक्ष्य निर्धारित है तो आपका उस लक्ष्य से ज्यादा इधर-उधर होना संभव नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट जीवन में है लक्ष्य का निर्धारण। मुझे मस्ती करनी है, लक्ष्य नहीं हो सकता। उस मस्ती से आपको क्या चाहिए? आपको खुशी चाहिए। यदि आपको खुशी चाहिए तो इस मस्ती से आपको अभी खुशी मिलेगी, पर क्या ये खुशी एक महीने बाद, एक साल बाद रहेगी? यदि नहीं रहेगी तो एक साल बाद भी मैं खुश रहूँ, उसकी मैं तैयारी करूँ।
जी।
सिंपल। हम सब इस जीवन में केवल और केवल खुशी ढूंढ रहे हैं, किस चीज से हम खुश हों।
जी।
मगर हमें ध्यान रखना होगा कि जो हमारी लॉन्ग टर्म खुशी है और जो हमारी इमीडिएट खुशी है वो सब एक लाइन में हो। यदि एक खुशी उत्तर में है और हम चल दक्षिण की ओर रहे हैं तो हम कभी भी उत्तर नहीं पहुँच पाएँगे और फिर हमें दुख ही दुख होगा।
जी, जी। जी।
इसलिए अपना लक्ष्य निर्धारण करें और अपने जीवन को उस लक्ष्य की ओर लेकर चलें।
जी, तभी हमारा जी।
आप बच्चे हैं, डेफिनेटली आपका लक्ष्य आज आप सोचेंगे मतलब मैं अपना ही जीवन देखती हूँ तो बचपन में पहले मुझे न्यूरोसर्जन बनना था, फिर मुझे इंग्लिश की टीचर बनना था, फिर क्लिनिकल साइकियाट्रिस्ट बनना था, फिर साइकोलॉजिस्ट बनना था और मैं गायनेकोलॉजिस्ट बन गई।
जी।
तो ये लक्ष्य आपका बदलता रहता है, मगर वो किसी एक दिशा में तो है।
जी। जी, जी।
तो ये दिशा निर्धारण आपका काम है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी।
दिशा निर्धारण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। जी, बहुत सारी अ, छोटी-छोटी चीज़ों को मिलाकर आपने बहुत गहरी बातें कही और किस तरह से हम बालिकाओं को स्वस्थ रख सकते हैं, ये बात भी आपने बताई। आपका यहाँ आने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मैम।
जी नमस्कार।
तो बच्चों देखा आपने कि अ, खासकर बालिकाओं से बात करना चाहूँगा कि इन सारी बातों को आप ध्यान में रखिए और अच्छे से खाइए, पीजिए, स्वास्थ्य का ख्याल रखिए और एक स्वस्थ जीवन जिए। नमस्कार।